ऑलराइट फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम जानेंगे session authentication versus token authentication. Last video तो हम लोग देख चुके थे व्हाट इज़ सेशन ऑथेंटिकेशन। इस वीडियो में बेसिकली हमको थोड़ा सा टोकन ऑथेंटिकेशन के बारे में भी जानना है और दोनों के बीच में डिफरेंस भी हमको जानना है, ठीक है। तो बेसिकली सेशन ऑथेंटिकेशन में क्या होता है, हम लोग कुकीज़ का यूज़ करते हैं। अब कुकीज़ वाला सिस्टम क्या होता है, कैसे काम करता है, मैं आपको सब कुछ बताते चलता हूँ, ठीक है। तो बेसिकली आपको एक फॉर्म भरना पड़ता है। फॉर्म मतलब यूज़र नेम, आईडी और पासवर्ड आप डालेंगे। जैसे आप डालेंगे आपका डेटा जाएगा सर्वर के थ्रू, सर्वर में आपका डेटा हो जाएगा स्टोर, और उसके साथ साथ आपको मिलेगा एक, आपको क्या मिलेगा, आपको सेशन मिल जाएगा। सेशन मतलब आपको कि आपको एक कुकी दे दी जाएगी आपके कंप्यूटर में, जो कि आपके लोकल कंप्यूटर में सेव हो जाएगी, ठीक है। तो आपके सर्वर ने आपको एक कुकी दे दी, वो कुकी आपके कंप्यूटर में आ गई और वो सेव हो गई। अब अगली बार जब भी आप रिक्वेस्ट करेंगे तब आपको चीज़ें लॉगिन करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि कुकी की मदद से ही आप डायरेक्टली लॉगिन कर सकते हैं। What is cookie? Cookie एक बेसिकली आपकी आइडेंटिटी होती है, ठीक है। एक आपका आईडी कार्ड होता है जिससे आपकी एंट्री बहुत ही आराम से हो जाती है, ठीक है। और ये आइडेंटिटी कार्ड जो है वो आपको आपका सर्वर प्रोवाइड करता है। तो cookies are just identity of your computer, okay. और जो सेशन ऑथेंटिकेशन होता है that works on cookie based, सारा का सारा कुकी बेस्ड होता है इसमें। और अगर आप सारा प्रोसेस देखें तो कुछ इस तरह से होता है। पहले आप लॉगिन आईडी पासवर्ड देते हैं तो एक सेशन क्रिएट हो जाता है डेटाबेस में और आपकी कुकी चली जाती है, ठीक है, सेशन आईडी के साथ, और कुकी आपके ब्राउज़र में आती है। फिर आप कुकी के द्वारा रिक्वेस्ट करते हैं, ठीक है। फिर सर्वर क्या करता है, सर्वर देखता है कि क्या मैंने ये कुकी किसी को भेजी, क्योंकि कुकी भी सेव होती है सर्वर में। मैंने आपको एक बात बोली जो कि इंपॉर्टेंट है कि कुकीज़ भी सर्वर में सेव्ड होती हैं और कुकीज़ आपके पास तो होती हैं। तो कुकी ना दो लोगों के पास है, एक आपके पास है और कुकी का एक खुद का एक अलग से डेटाबेस होता है, ठीक है, जो कि मैच करता है कि क्या इस कुकी से जो रिक्वेस्ट आ रही है, इस कुकी से क्या मेरे डेटाबेस में कोई पर्सन है ऐसा प्रोफाइल, अगर है तो आपको रिस्पॉन्स दे दिया जाएगा, ठीक है। ये इतनी सी बात होती है। बट कुकीज़ के कई सारे नुकसान भी हैं। पहला नुकसान ये कि आप C S R F attacks इसमें हो सकते हैं। मान लो मेरे पास Facebook की कुकी पड़ी है, मैं लॉगिन नहीं कर पाता, मेरे को लॉगिन करने की ज़रूरत नहीं पड़ती, मैं डायरेक्टली Facebook की वेबसाइट खोलता हूँ तो डायरेक्टली खुल जाती है वो। तो इसी इसी बीच कोई एक हैकर आ सकता है, मेरे को कोई लिंक दे सकता है और उस लिंक में एक ऐसा एंड पॉइंट हो सकता है कि W W W dot Facebook dot com slash delete, कुछ इस तरह से हो सकता है। तो जैसे मैंने उस पर लिंक क्लिक किया तो मेरा Facebook अकाउंट हमेशा के लिए डिलीट हो सकता है, जो कि काफ़ी ख़तरनाक चीज़ है, है ना। बट अगर आप एडवांस पाइथन पाइथन के फ्रेमवर्क यूज़ कर रहे हैं, अगर आप पी एच पी का लारावेल यूज़ कर रहे हैं, तो C S R F attack से भी बचा जा सकता है, ओके। तो तो ये था पहला नुकसान। दूसरा नुकसान कुकीज़ का ये होता है कि आपकी कुकीज़ क्योंकि डेटाबेस में स्टोर होती हैं सर्वर पे, तो डेटाबेस बहुत ज़्यादा चाहिए होते हैं, क्योंकि बहुत ज़्यादा लोग कुकीज़ का यूज़ कर रहे होते हैं, ठीक है। तो सर्वर ज़्यादा चाहिए तो कॉस्टिंग वगैरह काफ़ी ज़्यादा हो जाती है in case of cookie based, मतलब कि सेशन ऑथेंटिकेशन का केस में।
तो इसी को ओवरकम करने के लिए we introduce token based authentication. इसमें बेसिकली होता है क्या, बहुत सिंपल है, प्रोसेस इज सेम। हमारा प्रोसेस ये था कि फॉर्म भरते हैं, फॉर्म भरते हैं, फॉर्म का डेटा जाता है डेटाबेस में, और डेटाबेस हमको एक, आ, एक हमको जे डब्ल्यू टी देता है। What is J W T? एक तरह का टोकन देता है हमको वो, और वो जो टोकन होता है वो टोकन एकदम मेट्रो के टोकन की तरह होता है कि आप उस टोकन से एंट्री कर सकते हैं, एग्जिट कर सकते हैं, ठीक है। तो जैसे मैंने अपनी वेबसाइट का नाम लिया और मैंने अपना टोकन डाल दिया एंड में कि ऑथराइजेशन टोकन ये है मेरा, तो मेरे को वेबसाइट में एंट्री मिल जाएगी बहुत ही आराम से। इसमें एक बात है कि टोकन कभी भी डेटाबेस में स्टोर नहीं होता, टोकन सिर्फ आपके पास होता है, आपके कंप्यूटर में से होता है। तो सर्वर कॉस्टिंग भी हमारे पास नहीं आती, और ये जो टोकन होते हैं इससे आप C S R F attacks भी नहीं कर सकते हैं, क्योंकि टोकन वगैरह चोरी हो ही नहीं सकते। बहुत ही कम चांस होता है कि यार ये बहुत सिक्योर चीज़ होती है। तो that is your token based authentication. तो अगर दोनों में डिफरेंस देखें तो कुकीज़ बोथ साइड सेव्ड होती हैं, क्लाइंट साइड भी और सर्वर साइड भी, बट जो टोकन होता है सिर्फ और सिर्फ क्लाइंट साइड में स्टोर्ड होता है और सेव्ड होता है, ओके। और बेसिकली क्या होता है कि हमको टोकन की वजह से हम चीज़ें एक्सेस कर पाते हैं और उसमें हम कुकी की वजह से चीज़ों को एक्सेस कर पाते हैं। तो जो हमको रिस्पॉन्स मिलता है that is J W T. What is J W T? JSON web web token, ठीक है। जेसन के फॉर्मेट में हमको एक वेब टोकन मिलता है और इसी का यूज़ करके हम लोग अपनी चीज़ों को एक्सेस कर सकते हैं बहुत ही आराम से, ओके। तो आई होप आपको चीज़ें हुई हैं क्लियर। हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इस वीडियो के लिए इतना ही, तब तक के लिए बाय।